चेहन बच्चों इस समय आप लोग महामने इस्चूट के योटूब चैनल से जुड़े हुए हैं और इस चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लास 10th सिभियर से Physics 1st Chapter Reflection and Refraction of Light के Numerical Examples और Numerical Example में हम Example No.2 10.2 देखेंगे एक चीज़ हम आपको बता देते हैं कि आगे जब इस चैप्टर का Exercise हम बताएंगे तो Exercise में इस तरह के धेर सारे Numerical दिये गए हैं और इन Numerical में से एक Numerical आपसे वोड के एक्जाम में जरूर आता है इसलिए इसको आपको बहुत अच्छी तरह से तयार करना होगा और फिर आगे ताकि आगे और बहने पर Intermediate में भी Physics के Numerical मिलते हैं आगे अगर आप IIT, NET या Z Advanced वगरण क्वालिफाई करते हैं तो उसमें केवल Numerical ही पूछे जाते हैं इसलिए इन सब को बहुत अच्छी तरह से तयार करना होगा अगर अभी से आप Numerical तयार करते जाएंगे तो आपका Base बहुत ही Strong हो जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं देखते हैं Example 10.2 क्या है आइन आपजेक्ट 4.0 cm in Size आपजेक्ट का जो Size है ये 4.0 cm है आप देखें ये आपजेक्ट A भी है और आपजेक्ट के Size को हम यच से रिप्रेजेंट करते हैं आपजेक्ट का Size आपको दिया हुआ है 4.0 cm आइन आपजेक्ट 4.0 cm in Size is placed at 25 cm in front of the कानकेव मेर ये कानकेव मेर है कानकेव मेर से ये जो आपजेक्ट है ये 25 cm in front का मतलब होता है सामने ये पोल है कानकेव मेर का तो कानकेव मेर के सामने 25 cm के distance पर ये आपजेक्ट A.B. रखा हुआ है और आपजेक्ट A.B. की जो हाइट है ये 4 cm है आइट कानकेव मेर आप फोकल लेंथ 15 cm ये जो कानकेव मेर है कानकेव मेर का फोकल लेंथ फोकल लेंथ को इसमाल F से रिप्रेसेंट करते हैं और ये आपको दिया हुआ है 15 cm अब एक बात आप समझ लिजे ये है कानकेव मेर तो कानकेव मेर का फोकल लेंथ हमेशा निगेटिव होता है और कानकेव मेर का फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होता है तो ये निगेटिव हो जाएगा ये F की वैलू आपको दी गई है 15 cm आइट वार्ट डिस्टेंस फ्राम दो मिरर सूड ए स्क्रीन भी प्लेस्ट इन अर्डर टू अप्टेन एस सार्प इमेज जरा ध्यान से समझ ये क्या कहा जा रहा है क्वेस्टिन में आपसे ये कहा जा रहा है कि ये जो कानकेव मीरर है इस कानकेव मीरर के सामने कितनी दूरी पर स्क्रीन रखा जाए कि उस स्क्रीन पर आपजेक्ट का क्लियर इमेज ठीकना आपजेक्ट का सार्प इमेज यानि क्लियर इमेज आपटेंड हो तो आपसे क्या समझा जा रहा है कि का निंग केव मीर से कितमें डिसक्रीन होगा आप से समझेक इसक्रीन वहीं होगा जहां आपजेक्ट का इंदाइगा इसका मतलब यह हुआ कि आप से यह इमेज के बीच का टिस्टेंज कहा होगा क्योंकि जहां इमेज बनेगा स्क्रीन वहीं होगा अगर इसक्रीन कहिं आउर रहेगा थो वह इमेज हिन नहीं नहीं होगा तो इसलिए आप से Prince जा रहा है कि इसक्रीन कहा होगा जिससे object का sharp image बने It means we want to find the distance from pole of concave mirror and the distance between the image तो अब जो है pole से image के बीच का distance find करना है और pole से image के बीच के distance को हम भी से represent करते हैं हम ये भी की value find करनी है लेकिन एक चीज और देख लिजे आप तो mirror से object के बीच का distance कितना है तो mirror से object के बीच का जो distance होता है वो u होता है और u की value 25 cm दिया हुआ है एक बात और आपको समझना आवस्यक है कि देखिए जिस direction में light वे चल लई है उस direction में अगर हम distance measure करते हैं तो वो distance positive होता है लेकिन अगर opposite direction में हम distance measure करते हैं तो ये distance negative होता है आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि कोई भी distance हम measure करते हैं तो mirror के pole से ही हम measure करते हैं तो देखें हम measure करेंगे distance pole से और light ray हमेशा object से चलती है तो object है यहाँ light ray का direction left से right होगा और distance measure करेंगे right से left तो opposite direction में जब हम distance measure करते हैं तो यह distance negative होता है तो एक चीज और आपको mind करना है कि जब कोई भी object mirror के front size में होता है तो वो distance हमेशा negative होता है तो यो की value minus 25 cm हो गया भी की value आपको find करनी है तो देखें आपसे क्या पूछा जा रहा है तो सबसे पहले तो आपसे यही पूछा जा रहा है कि object सबसे पहले आपसे यह पूछा जा रहा है कि mirror से image के बीच का distance कहा होगा यानि भी की value पूछे जा रही है इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है nature and size of the image तो एक चीज हम आपको बता दे हैं कि concave mirror के द्वारा जो भी image बनता है यह image हमेशा real बनता है तो फर्स्ट चीज की यह image real होगा और दूसरा यह image inverted होगा और enlarged भी होगा लेकिन यह केवल statement से कहने से काम नहीं बनेगा हम लोगों को numerically solve करके दिखाना होगा कि यह सारी चीजे हैं होगी यहाँ पर तो चलें सबसे पहले हम B की value find करते हैं आपको मालूम है mirror formula mirror formula is 1 upon B plus 1 upon U is equal to 1 upon F putting the value of U and F 1 upon B plus 1 upon U U की value है minus 25 cm is equal to 1 upon F focal length minus 15 cm अब देखें फिर इसको solve करते हैं 1 upon B plus को minus से divide करेंगे minus हो जाएगा और यह हो गया 1 upon 25 is equal to minus 1 upon 15 अब हम यहाँ से 1 upon B की value find करें तो देखें minus 1 upon 25 opposite side में जाएगा तो left में minus है और opposite side में जाएगा तो plus हो जाएगा तो यह हो गया 1 upon 25 और minus 1 upon 15 है और फिर देखते हैं 1 upon B is equal to LCM लेते हैं 25 और 15 का तो 25 और 15 का LCM तो 75 हो जाएगा ना अब 25 से इसको divide के से तो 3 होगा और 3 का 1 में multiply कर देंगे 3 हो जाएगा और minus 15 से जब इसको divide करेंगे तो यह जो है 5 हो जाएगा और 5 का 1 में multiply करेंगे तो 5 हो जाएगा और फिर देखें क्या मिल रहा है 1 upon B is equal to 3 minus 5 3 minus 5 यानि minus 2 upon 75 अब इसको हम reverse कर देते हैं तो देखिए जब reverse कर देंगे तो क्या होगा 1 upon B के place पर B हो जाएगा और minus 2 upon 75 के जगह पे minus 75 upon 2 हो जाएगा अब 2 से इसको divide कर देशे तो B is equal to minus 37.5 cm तो इसका मतलब यह हुआ आपसे यही पूछा जा रहा था कि इस्क्रीन को कहां रखा जाएगा अइट वाट डिस्टेंस इट मेंज डिस्टेंस क्या है 37.5 cm अदेखिए यह डिस्टेंस निगेटिव आ रहा है तो कोई भी डिस्टेंस निगेटिव होता है तो वह डिस्टेंस मीरर के front side में होता है यानि mirror से left side में होता है तो height what distance तो distance मिल गया है अब हम कहा देंगे कि height minus 37.5 cm from the mirror should be a screen be placed in order to obtain a sharp image तो ये first answer आपको find हो गया और second में आपसे पूछा जा रहा था find the nature and the size of the image तो देखें image का nature find करने के लिए हमको magnification निकालना होगा और आपको पता है magnification ym is equal to minus b by u होता है mirror के लिए mirror के लिए magnification ym is equal to minus b by u आपको मालूम है तो ym is equal to minus और देखें b की value क्या है ये minus 37.5 तो ये minus 37.5 तब आया है जब 75 को 2 से divide कर देते हैं तो अब हम यहां लिख दे रहे हैं minus 75 by 2 और u की value हम रख देते हैं u की value है minus 25 जड़ा देखें क्या भी लड़ा है तो अब सरा ये देखे 25 से इसको cut करेंगे तो 3 हो जाएगा ym is equal to minus into minus plus हो जाएगा लेकिन ये उपर 3 हो जाएगा और नीचे 2 है लेकिन minus है तो minus आजाएगा और फिर यहां से m की value आप point करेंगे तो 3 को 2 से divide करते हैं जब 3 को 2 से divide करेंगे minus 1.5 अब देखें minus क्या मतलब हुआ जब magnification negative आता है न इसका मतलब यह हुआ कि image inverted होता है तो यह image जो बनेगा यह inverted होगा और यह image हमेशा real होता है तो आपसे nature आप image पूछा जा रहा है तो image real होगा inverted होगा और फिर देखें size भी पूछा जा रहा है तो अब हम लोग size भी निकाल लें कि image का size क्या होगा तो आपको पता है कि yum is equal to yach dash upon yach yach dash is height of the image and yach is the height of the object और yum की value हमको find है minus 1.5 तो यहाँ पे yum की value हम रख देते है minus 1.5 yach dash upon yach yach means height of the object तो object का जो height है यह 4.0 है हम कर देते हैं cross multiplication तो cross multiplication करेंगे तो h dash is equal to देखें क्या हो जाएगा minus 6.0 centimeter हो जाएगा यानि image का जो height होगा वो minus 6.0 centimeter के equal होगा तो जड़ा सुनिए image object आपजेक्ट का जो size था वो 4 centimeter था और image का जो size है image का size 6 centimeter है यह height height of object positive था तो जब height of object positive होता है तो height positive तब होती है जब object या image principal axis के upward होता है और जब downward होता है तो minus हो जाता है तो यहाँ पर h dash यानि height of the image is negative it means this image is formed downward from the principal axis principal axis के downward direction में यह image बन रहा है तो question में दो तिन चीज़े आपसे पोछी जा रही थे हैं पहले तो आपसे यह पूछा जा रहा था कि image कहां बनेगा तो यह confirm हो गया कि image 37.5 centimeter के distance पर कानकेव mirror के front side में बनेगा दूसरी चीज़ आपसे पूछा जा रहा था कि nature तो nature of the image is real and inverted और फिर size पूछा जा रहा था तो size of the image is 6 centimeter तो यह आपका example 10.2 जो है complete होता है और इसी तरह के question दो example और हैं उन दोनों example को भी हम आपको बताएंगे 10.3 और 10.4 देखे 10.1 और 10.2 mirror से related थे 10.3 और 10.4 जो हैं वो lens से related हैं तो जब यह चार example आप बढ़ियां से समझ जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि physics के numerical कैसे सालव होते हैं यह अभी ninth में आप लोगों ने छोटा छोटा numerical देखा था लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा numerical होगा 11 में जाएंगे थोड़ा सा और बड़ा होगा 12 में थोड़ा सा और बड़ा होगा तो यह numerical जब आप practice करते रहेंगे तो numerical बहुत easy हो जाएगा numerical easy होता भी है तो इसको आपको बहुत अच्छी तरह से तयार करना होगा इसके बाद 10.3 और 10.4 के सब हम example आपको बता लेंगे तो example बताने के बाद फिर exercise हम शुरू करेंगे और उस exercise में कम से कम 6 या 7 numericals हैं जो इसी तरह के हैं इनको हम लोगों solve करेंगे और अभी मैं आपको guarantee के साथ कर दे रहा हूँ कि इसमें से एक numerical आपसे board के exam में जरूर पुछा जाएगा इसलिए इसको बहुत अच्छी तरह से आपको तयार करना होगा और हमें उमीद है कि आज ये जो example आपको बताया गया ये example आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा आप वीडियो को like जरूर कीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर लिजिएगा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए YouTube पे महमना इंस्टूट सर्च कीजिए और फिर red color के subscribe वाले बटन को आप click कर दीजिए चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत समझ में आती है तो आप हमें कमेंट करके बतामें भी और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि प्रदिन पढ़ने वाले वीडियो की सोचना आपको हमेशा मिलती रहें और इस वीडियो को maximum student तक share करें ताकि इस important term को maximum student अच्छी तरह से सम लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद